शाहजहां का हो रहा है हिसाब, DGP पर गिरी गाज। चुनाव आयोग के एक्शन से कांप रही है ममता दीदी। चुनाव से पहले डूब गई ममता की नैया। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप देख रहे हैं capital TV की स्पेशल स्टोरी। इस स्टोरी में विस्तार से चर्चा पश्चिम बंगाल की। ममता दीदी के साम्राज्य पर बड़ी आफत टूट पड़ी है। संदेश खाली ने पहले ही ममता दीदी की नैया डुबो रखी है। अब चुनाव आयोग के एक्शन से बची कुची उम्मीदें भी दम तोड़ती दिख रही हैं। इधर संदेश खाली का दरिंदा शाहजहां शेख हर रोज नए नए खुलासे कर रहा है, जिससे सीएम ममता बनर्जी की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। तो दूसरी तरफ चुनाव आयोग के एक्शन से भी ममता दीदी बड़ी मुश्किलों में फंस चुकी हैं। Election commission ने Sanjay Mukherjee को पश्चिम बंगाल का नया DGP बनाया है। चुनाव आयोग ने लोकसभा चुनाव का ऐलान करने के बाद 18 मार्च को एक दिन पहले पश्चिम बंगाल के DGP और छह राज्यों के गृह सचिवों को हटाने का आदेश दिया था। आयोग के आदेश के बाद पश्चिम बंगाल सरकार ने आईपीएस विवेक सहाय को राज्य का नया DGP बनाया था, लेकिन चुनाव आयोग ने राज्य सरकार के फैसले को बदलते हुए अब Sanjay Mukherjee को नया DGP बनाया है। अभी तक राज्य के DGP की कमान आईपीएस राजीव कुमार के पास थी। चुनाव आयोग के इस फैसले से सीएम ममता बनर्जी को जोरदार झटका लगा है। ममता को समझ नहीं आ रहा है कि ये उनके साथ चुनाव आयोग ने क्या सा खेला कर दिया है। केंद्रीय चुनाव आयोग ने Sanjay Mukherjee को बनाया बंगाल का नया DGP. अभी DGP फायर सर्विसेज का काम देख रहे थे उन्नीस सौ नवासी बैच के Sanjay Mukherjee. एक दिन पहले चुनाव आयोग ने राज्य के DGP Rajiv Kumar को हटाया था। अब Sanjay Mukherjee के देखरेख में पश्चिम बंगाल में होंगे लोकसभा के चुनाव। केंद्रीय चुनाव आयोग की Sanjay Mukherjee को नया DGP बनाने का आदेश जारी होने के बाद राज्य सरकार ने ऑर्डर जारी किया है। चुनाव आयोग ने अपने मेमो में कहा था कि मुख्य सचिव शाम पांच बजे तक आयोग के आदेश को लागू करें। Sanjay Mukherjee उन्नीस सौ नवासी बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। पिछले साल जब राज्य सरकार ने आईपीएस राजीव कुमार को DGP बनाया था, उस वक्त Sanjay Mukherjee भी DGP बनने की दौड़ में शामिल थे। तब ऐसा माना गया था कि वो पश्चिम बंगाल के तत्कालीन DGP मनोज मालवीय की जगह लेंगे, लेकिन तब ऐसा नहीं हो पाया था और कोलकाता के पूर्व कमिश्नर राजीव कुमार को सरकार ने DGP बनाया था। उस वक्त भी राजीव कुमार काफी सुर्खियों में रहे थे। ममता ने जिस अधिकारी के लिए सत्तर घंटे दिया था धरना, लोकसभा चुनाव से ठीक पहले उसे पद से हटाया गया। चुनाव आयोग पर बीजेपी से मिली भगत का ममता ने लगाया आरोप। 2016 विधानसभा चुनाव से ठीक पहले विपक्ष ने DGP Rajiv Kumar पर phone tapping का आरोप लगाया था। उस वक्त भी चुनाव आयोग ने पद से उन्हें हटाया था और फरवरी 2019 में लोकसभा चुनाव से पहले शारदा चिटफंड घोटाले के आरोप में CBI ने राजीव कुमार के घर बिना search warrant के रेड डाली थी, जिस पर ममता बनर्जी ने 70 घंटे का धरना दिया था।
लोकसभा चुनाव 2024 से ठीक पहले एक बार फिर राजीव कुमार को उनके पद से हटा दिया गया। इस बार शाहजहां शेख की हाईकोर्ट के दबाव के बाद देरी से हुई गिरफ्तारी और CBI को उसे सौंपने में अड़ियल रवैया बनाना जो था वो बड़ी वजह बना। यूपी कैडर के उन्नीस सौ नवासी बैच के आईपीएस अधिकारी राजीव कुमार पश्चिम बंगाल के DGP बनने से पहले कोलकाता के पुलिस आयुक्त थे। वो पहले इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड इलेक्ट्रॉनिक्स विभाग में प्रिंसिपल सेक्रेटरी के तौर पर काम कर रहे थे। राजीव कुमार ने आईआईटी रुड़की से इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल की और वो पश्चिम बंगाल की स्पेशल टास्क फोर्स और सीआईडी में भी रह चुके हैं। राजीव कुमार उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं और आईपीएस राजीव कुमार पूर्व में पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री बुद्धदेव भट्टाचार्य के भी काफी पसंदीदा अधिकारियों में शामिल रह चुके हैं। पश्चिम बंगाल में ऐसी चर्चाएं तो होती ही रहती हैं कि वो अपनी जांच के तौर तरीकों और इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस में महारत के चलते मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की नजरों में आए थे और ममता बनर्जी के काफी भरोसेमंद अधिकारी थे। टीएमसी नेता कुणाल घोष ने DGP को हटाए जाने की कार्रवाई को गलत बताया है। उन्होंने कहा है कि हमने देखा है कि बीजेपी चुनाव आयोग समेत कई संगठनों को हथियाने की पूरी कोशिश में लगी है। उन्होंने केंद्रीय एजेंसियों का कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया है। लोकसभा चुनाव की घोषणा के बाद आज जो हुआ वो बीजेपी का आईना है। बीजेपी चुनाव आयोग के कामकाज को हथियाने और उन पर नजर रखने की पूरी कोशिश कर रही है। चुनाव आयोग के वेस्ट बंगाल के DGP बदलने के कदम को चुनाव से पहले एक बड़े फेरबदल के तौर पर देखा जा रहा है। विवेक सहाय की बात करें तो वो 1988 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं और वो राज्य पुलिस के महानिदेशक और कमांडेंट जनरल होमगार्ड भी रह चुके हैं। सीनियर होने की वजह से चुनाव आयोग ने उनके नाम को तरजीह दी और लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान पश्चिम बंगाल में शांति से चुनाव कराने की जिम्मेदारी भी विवेक के कंधों पर होगी, जो उनके लिए एक बड़ा चैलेंज होने वाला है। आपको बता दें कि विवेक सहाय पहले भी चर्चा में आ चुके हैं। साल 2021 के विधानसभा चुनाव के दौरान उस वक्त मुख्यमंत्री और नंदीग्राम से प्रत्याशी ममता बनर्जी चोटिल हो गई थी और उस दौरान ममता बनर्जी के मुख्य सुरक्षा सलाहकार आईपीएस अधिकारी विवेक सहाय ही थे। दूसरी ओर अभी तक DGP रहे आईपीएस राजीव कुमार की करें तो वो मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के सबसे खास आईपीएस अधिकारियों की लिस्ट में आते हैं। चुनाव आयोग ने राजीव कुमार को एक बार फिर पश्चिम बंगाल में सूचना प्रौद्योगिकी विभाग के सचिव के पद पर भेज दिया है। पश्चिम बंगाल के DGP रहे राजीव कुमार ममता के सबसे खास अधिकारी हैं और उन पर शाहजहां शेख को बचाने के गंभीर आरोप भी लगे हैं। जब कोलकाता हाईकोर्ट ने शेख को गिरफ्तार करने के लिए कहा था, उस वक्त भी राजीव कुमार आनाकानी करते दिखे थे, जिसका खामियाजा अब उन्हें भुगतना पड़ा है। राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रमुख ने किया था बड़ा दावा। बंगाल के DGP राजीव कुमार पर लगाया था बड़ा आरोप।
शाहजहां शेख को गिरफ्तार करने से राजीव कुमार ने कर दिया था इनकार। राष्ट्रीय महिला आयोग का एक प्रतिनिधिमंडल पश्चिम बंगाल के संदेश खाली में महिलाओं की शिकायतों की जांच करने और उनसे मिलने के लिए पहुंचा था। महिला आयोग के अध्यक्ष रेखा शर्मा ने संदेश खाली मामले में राज्य पुलिस के DGP रहे राजीव कुमार से मुलाकात की थी। रेखा शर्मा ने एक निजी चैनल में इंटरव्यू के दौरान बड़ा दावा किया था कि राज्य पुलिस महानिदेशक राजीव कुमार ने उन्हें बताया कि शाहजहां शेख के खिलाफ कोई शिकायत नहीं है, इसलिए पुलिस उसे गिरफ्तार नहीं कर सकती। ईडी को उन्हें गिरफ्तार करना चाहिए। रेखा शर्मा ने कहा था, मैं सात आठ बार बंगाल आ चुकी हूँ। आमतौर पर राज्य पुलिस के DGP मिलना नहीं चाहते और इस बार DGP से मुलाकात होना बड़ी बात है। ये सकारात्मक है कि डीजी ने संदेश खाली में पुलिस की भूमिका को स्वीकार किया है। उन्होंने इसे ठीक से करने की बात भी कही है। हालांकि उनसे बातचीत के दौरान अचानक एक दो फोन DGP के पास आए, जिसके बाद उन्होंने बैठक छोटी कर दी। रेखा शर्मा की माने तो जब राजीव ने शाहजहां का विषय उठाया तो वो परेशान हो गए थे। DGP ने बताया कि शाहजहां के खिलाफ कोई शिकायत नहीं है और DGP से मुलाकात के बाद रेखा शर्मा के दावे पर राज्य पुलिस और DGP कार्यालय ने कोई प्रतिक्रिया भी नहीं दी थी। संदेश खाली का शैतान शाहजहां शेख उस वक्त फरार था और इस मामले में कलकत्ता हाईकोर्ट ने पुलिस की भूमिका पर भी सवाल उठाए थे। हाईकोर्ट ने कहा था कि शाहजहां शेख के खिलाफ कई आपराधिक आरोप हैं, ईडी अधिकारियों पर मारपीट के भी आरोप हैं, लेकिन राज्य पुलिस ने अभी तक उन्हें गिरफ्तार नहीं किया है। हैरानी की बात यह है कि पूरी घटना की जड़ में जो शख्स है वो अब भी फरार है, लेकिन अब शाहजहां शेख के साथ साथ DGP राजीव कुमार भी नप चुके हैं। संदेश खाली का छोटा दाऊद और उसका भाई इस वक्त CBI की गिरफ्त में है। बंगाल के संदेश खाली में ईडी की टीम पर 5 जनवरी को हुए हमले में शामिल होने के आरोप में CBI ने 16 मार्च को पूर्व टीएमसी नेता शाहजहां शेख के भाई सहित तीन लोगों को गिरफ्तार किया था। शाहजहां शेख का भाई आलमगीर संदेश खाली में टीएमसी की छात्र शाखा के अध्यक्ष महफूजर मोल्ला और सिराजुल मोल्ला 17 मार्च को स्थानीय अदालत में भी पेश किए गए थे, जिसके बाद इन्हें CBI की हिरासत में भेज दिया गया। शाहजहां शेख की गिरफ्तारी टीएमसी के लिए अब तक का सबसे बड़ा झटका है। संदेश खाली में पूरे देश में ममता की छवि को दागदार किया, जिसका खामियाजा अब ममता को आने वाले चुनावों में भुगतना पड़ सकता है। अब तो राज्य का DGP भी बदल चुका है। शाहजहां शेख की पहचान टीएमसी के एक ताकतवर और कुख्यात नेता के तौर पर है। वो संदेश खाली यूनिट का टीएमसी अध्यक्ष भी रह चुका है। पहली बार शाहजहां शेख उस वक्त चर्चा में आया था जब 5 जनवरी को ईडी की टीम पर शाहजहां शेख से बंगाल राशन घोटाले के मामले में पूछताछ करने जो टीम पहुंची थी, उस वक्त उसके गुर्गों ने ईडी की टीम पर हमला कर दिया था, जिसके बाद ईडी ने उसे लगातार समन जारी किया। ईडी की टीम पर हमला होने के बाद संदेश खाली भी चर्चाओं में आ गया था, जब वहां की महिलाओं ने शाहजहां शेख और उसके गुर्गों पर जमीन हड़पने और यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए थे। इस मामले को लेकर लेफ्ट और बीजेपी पार्टियों ने ममता सरकार के खिलाफ जमकर विरोध किया। संदेश खाली में धारा 144 लगाकर विपक्ष के नेताओं को वहां जाने से रोक दिया गया। हालांकि बीजेपी के नेताओं ने बंगाल से लेकर दिल्ली तक इस मामले को उठाया, जिसके बाद ममता सरकार पर दबाव बनाया गया कि संदेश खाली के सभी आरोपियों को गिरफ्तार किया जाए। हालांकि बंगाल पुलिस ने उसके गुर्गे को गिरफ्तार जरूर किया था, लेकिन शाहजहां शेख जो था वो पुलिस उस पर हाथ डालने से डर रही थी। कोलकाता हाईकोर्ट ने जब शाहजहां शेख की गिरफ्तारी का आदेश दिया तो पुलिस ने एक्शन लेते हुए देर रात गिरफ्तार जरूर कर लिया था, लेकिन उसे CBI को नहीं सौंपा गया था। हालांकि बाद में CBI को कस्टडी दे दी गई। अब ममता को डर सता रहा है कि चुनाव से पहले टीएमसी के कई नेता जो हैं वो CBI की गिरफ्त में आ सकते हैं, जिससे ममता की नींद उड़ चुकी है। आपको बता दें कि चुनाव आयोग के मुताबिक पश्चिम बंगाल में लोकसभा चुनाव जो है वो सात चरणों में होंगे। आयोग का कहना है कि वो यहाँ पर स्वस्थ और पारदर्शिता के तहत चुनाव कराने के लिए प्रतिबद्ध है। पश्चिम बंगाल में इस बार चुनाव का जो दौर है वो 19 अप्रैल से शुरू होकर 1 जून तक चलने वाला है, यानी पश्चिम बंगाल में करीब 45 दिनों तक सुरक्षा बलों के साय में चुनाव होगा। तो स्पेशल स्टोरी में इतना ही। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।